Hello students, कैसे हूँ, अच्छे हूँ, चलो, अभी तक हमने बढ़ा था कि हमारे पास Variation of Temperature पढ़ा था Resistance की Variation बताई थी हमने Temperature अगर अगर हम vary करेंगे तो Resistance and Resistivity हैं वो भी हमारे पास क्या हो जाईगे, आपके पास vary करेंगे आज हम पढ़ते हैं कुछ basic circuit theory के बारे हम पढ़ते हैं आगे हमारे पास आता है कि basic circuit theory basic circuit theory है यह हमें क्या बताती है साथ से पहले यह एक simple सा क्यों सुन करते हैं यह मैंने कह देखिए मेरे पास एक बैटरी है बैटरी है वो 20 वोल्ट की है इसके साथ एक रजिस्टर जोड दिया जिसका रजिस्टेंस है वो हमारे पास 10 ohm के ब्राबर है तब यह कहता है कि हमें find out करना है कि वह हमारे पास इसमें से current कितना flow करेगा बैटरी है यह रजिस्टर है यह वाड़ी है यह हमारे पास conducting wire होगी औ और जब हम conducting wire की बात करते हैं तो जनरली हम कहते हैं कि conducting wire का जो रजिस्टेंस है वो कितना होगा आपके पास 0 होगा यह तो बैटरी का पोजिटिव टर्मिनल हो गया यह हमारे पास नेगिटिव टर्मिनल हो गया इस पॉइंट में कहूंगा कि हमारे पास potential plus 20 volt और यहां पे म तो यहां प्लस 20 volt यहां पे 0 था तो यहां भी कितना होगा 0 इस point पे कितना होगा 0 तो यहां से हम कह सकते हैं कि इस conducting wire इस रजिस्टर के across जो potential होगा वो कितना होगा के पास 20 volt के रहेगा 20 minus 0 is equal to 20 therefore current flowing I is equal to V upon R is equal to 2 ampere के वरापर हो गया आगे क्यूशन देखो आगे क्यूशन हमारे पास हमने इस type का consider किया है कि हमारे पास यह कोई भी एक बैटरी लगाई बैटरी है यह 8 volt की है एक यह रजिस्ट लगाया एक बैटरी लगाई एक यह रजिस्ट लगाया एक अपने यह वाला रजिस्ट लगाया और एक यह बैटरी लगाई है और यह बैटरी है वो भी हमारे पास 10 volt की है यह बैटरी है यह हमारे पास 4 वोल्ट की है यह 8 वोल्ट के हर एक रजिस्टर को मैं इनकंसिडर कर लिया 1 ओम 1 ओम और 1 ओम का रजिस्टर है यह हमने कंसिडर किया है तब यह कहता है कि हमें कैलकुलेट करना है current in each arm of the circuit हर एक arm के अंदर current है वो consider करना है अब यहां से मैं यू कह दो कि यह point है वो zero potential का ले लिया मैंने मान लिया suppose किया है तो यह point बोलो कितना होगा आपके पास zero volt यह वाड़ा कितना होगा zero volt क्योंकि यह सारे किस के साथ connect कर रखे हैं हमने किसी conducting wire के साथ connect कर रखे हैं यह बैटरी का positive terminal यह zero volt है तो बोलो यह हमारे पास minus eight volt होगा zero minus minus eight is equal to plus eight volt के बराबर आ गया उसके बाद यह देखो zero volt है यह बैटरी का हमारे पास direct connect हो रही है direct connect हो रही है तो यह मैंने कह देख वे हमारे पास कितना होगा अब हमें देखना है कि यहां पे कितना potential होगा अब देखो यहां पे हमने बताया है कि यह zero था यह zero है तो यह हमारे पास कितना होगा 10 volt होगा हमने एक चीज़ अमेसिया पढ़ रही है कि current है वो अमेसिया flow करता है from higher potential to lower potential देखे मैंने मान लिया कि इदर current आ गया आपके पास I1 current आ गया बही I is equal to resistance 1 ohm का यहां पे इसके across potential drop देखो higher potentials and lower potential that is मैं कहूंगा पलस 10 minus minus 8 is equal to 18 volt के वराबर आ गया बोलो कोई डाओ टो इसमी इस रजिस्टर के across potential drop 18 volt तो current होगा I is equal to V upon R is equal to 18 ampere के वराबर होगे अब देखो इस वाले रेजिस्टर की बात कर रहा हूं यहां पे potential कितना है 10 sorry 0 यहां पे कितना है 10 IR से lower की side में current flow करेगा I2 I2 is equal to potential difference 10 minus 0 10 upon 1 is equal to मारे पास कितना है 10 ampere के वराबर आ गया अब बात आती है कि इस में रेजिस्टर में कितना current flow करेगा देखो यह कितने वोल्ट पे है 10 वोल्ट पे यहां पे कितना होना चाहिए कि potential हमारे पास battery का 10 अचाहिए मैं एक प्रस्पोज करता हूँ यहां पे कितना आ गया V1 यह तो आईए रोगर यह हमारे पास क्या रहेगा आपके पास lower रहेगा तो 10 minus V1 is equal to 4 और यहां से मैं कहूंगा V1 को इधर लियाओ 10 is equal to V1 plus 4 और V1 के value कितनी आ गई 6 वोल्ट आ गई मतलब कहने का यह हो गया कि यहां पे कितना potential हो का 6 वोल्टों का दूसरा एक shortcut देखो इसका यहां पे आपको द्यान रखना है कि जब यह पलस 10 है और positive यहां पे connect है तो यह बड़ा गटा दूतना है potential लाएगा यहां पे यह पलस था 10 minus 4 is equal to कितना आगे आपके पास 6 वोल्ट के ब्राब्रा आगे इस register के across में देखता हूं कि वह हमारे पास potential difference हमारे पास कितना होगा 6 वोल्ट आगे है current से यह था i3 i3 is equal to हमारे पास किस के ब्राब्रा है 6 upon 1 is equal to 6 ampere के ब्राब्रा आगे है यह यह आया है देखो यहां से यहां से हमारे पास current कितना है आई वन के value देखो आई वन के value आई 18 ampere के ब्राब्रा आई यहां से गुमता हो current आ गया 18 ampere यहां से कितना आ रहा था आपके पास i2 के value 10 इदर चला गया 18 और 10 28 ampere इदर चला गया देखो यहां से i3 आया और यहां से 28 आया बोलो इदर ही जाएंगे इदर जाएंगे तो दुनों गैड कर लो 28 पलस 6 34 ampere के ब्राबर current flow करेगा इस case के अंदर जितना भी हम case करेंगे वहां पे battery कहीं न कहीं direct connect हो की उसके साथ कोई भी रजिस्टर नहीं होगा और जब battery direct connect हो तो एक point पे तो आप 0 potential मान लो और उसके बाद इसको शोल कर दो exact answer आएगा इसका अगले question देखो अगले question एक हम दिल वड़ा question करते हैं ध्यान से देखना यहां पर यह कह दिया कि वह यह अमारे पास एक battery है उसके बाद हमने यह कह दिया कि वह एक यह वड़ा रजिस्टर है इसके साथ एक battery लगा दी एक यह वड़ा हमारे पास battery है यहां पर हमने एक रजिस्टर लगाया है यहां पर connect करते हैं इसको यह battery मैंने मान लिए दास वड़्सकित है यह battery है 2 व्ल्ट की है यह मने मान लिए 6 वल्ट की बादरी है यह रजिस्टर चारोउम का अगॉड और यह रजिस्टर है यह आने अए किया है च्यार ओम का रिजिस्टर हैं वो तब यह कहता है कि हर एक अंदर हमें करण्ट है वो कैलकुलेट करना है देखो यहां पर बैटरी डारेक्ट इस पोइट वोटेशले कितना मान लिया मैंने 0 यहाँ पर हमाइरे पास कितना होगा जीरो इस पउ वोकितना होगा आपके पास 10 क। की व्योल्ट वोल्ट के बिर पर होगे अब हाँ पोटेंशलि निकालना है और एक रिजिस्टर के इसके रिष्ट के मने पोटेंशल डिफ्रेंश य्र रॉचोट्र डिफ्रेंश एर इस रिजिस्टर के एक रोस पोटेंशल डिफ्रेंस होगा वो हमारे पास आया 10-2 is equal to 8 वोल्ट के बराबर आ गया करंट निकाल दो आई वन मान लेता हुमें इस में से higher potential 10 और lower potential यह वड़ा इदर से बोलो इदर जाएगा या नहीं तो 10-2 8 वोल्ट 8 अपोन 4 is equal to हमने कितना कह दिया तो एंपियर करंट फ्लो करेगा इस साइड में आओ यहां पे कितना था जीरो यहां दस यहां भी दस यहां पे कितना है आपके पास जीरो वोल्ट अब बोलो यहां पे कितना होगा यहां पे जैसे हम calculate करेंगे तो हम कहेंगे कि हमेशा current है वो higher से लोगर फ्लो करता है यह 10 वोल्ट है और यह कितना है आपके पास 6 वोल्ट तो यहां कितना होगा जो देखो ना higher के साथ बैटरी का negative connect है तो आप यहां से कह दो कि 10 10 पलस 6 इज इकवल टो कितना वोल्ट हो जाएगा आपके पास 16 वोल्ट हो जाएगा यह आप यह मने कितना कह दिया 16 वोल्ट क्योंकि positive पे higher होना चीए और positive पे higher होगा तब ही तो current flow करेगा यह 16 यह कितना 10 16 माइनस 10 V positive माइनस V negative आएगा negative जब 10 पे है तो positive कितने पे होगा 16 तब ही तो बैटरी का potential हमारे पास 6 वोल्ट होगा तो यहां से मने कह दिए 16 वोल्ट और यह कितना है 0 इसके across potential difference निकालो potential difference 16 माइनस 0 is equal to कितना है आपके पास 16 वोल्ट current value निकालो I is equal to V upon R I is equal to V upon R 16 upon 4 is equal to कितना है आपके पास 4 एंपियर की बराबर current है वो फ्लो करेगा इस दर से हमारे पास जो current आया वो कितना है आपके पास 4 एंपियर इसमें देखो यहां 10 वोल्ट था यह कितना था 2 वोल्ट इस दर से हमारे पास जो current आएगा वो कितना हैगा 4 ampere sorry 2 ampere value हमने calculate करिए न 2 ampere इस जंक्शन पर मिलें दो इधर शेयर चैर इधर शेयर इधर जाने के पाद कितना होगे आपके पास 6 ampere के बराबर को गया therefore हम कहेंगे कि current flowing in each arm will be as shown दोबारा देख़ो इसको यह जीरो था बैटरी direct connect थी यह 0 मनना है तो किसी भी point मान सकते आप जीरो यह 10 आ गया यह 10 आया direct wire के साथ connect है तो यहां भी हमारे पास 10 हो का रजिस्ट आ गया अब देखो यह यह बैटरी का direct connect है तो यह 0 यह कितना होगा तो इसके अक्रोज कितना होगा यह 10 और यह 2 10 माइनस दो बराबर 8 वोल्ट के बराबर आ गया उसके बाद हमने क्या का current दिकाड़ना है आईवन आईवन इस इकल टो यह पोनार इस इकल टो कितना है आपके फास टू एंप यह बराबर आ गया यह देखो यह 10 वोल्ट तो यह भी कितना 10 वोल्ट यह 0 इस पॉइंट पर देखना है एक सिद्धी बात द्याम रखना है कि जब हमारे पास negative के साथ connect होना तो यह यह अगर यह ऐसे connect होती कि यह हमारे पास 10 वोल्ट और यह हमने कह दिया कि यह बैटरी है यह 6 वोल्ट कि दे रखी है अब बताने इस पॉइंट पे तो अब कितना होता आपके पास 4 वोल्ट पोजिटिव connect है तो गटा तो और negative connect है तो क्या कर दो आप एड़ कर तो और एड़ क आपके value निकाड़ती और current हमारे पास जो i2 आया वो 4 amp i2 इधर से इधर current जाएगा वो कितना चला जाएगा आपके पास 6 amp के बराबर current है वो flow करेगा आगे देखो आगे हमारे पास आता है यह question आता है और यह question यह कहता है कि एक यह battery दे रखी है कि यह इस अब कि यह आपर यह battery दे रखी है मैंने मान लिया यह battery है यह 2 or की battery है गेर अरेक रजिस्ट्र दो ओम का मान रहो हमें यह रिजिस्ट्र का यह रजिस्ट्र भी हमारे पास है 2.0 के ब्राबर हैं यह वैटरी हम ने कह देए कि 102.2 वॉल्ट के हैं इसके साथ एक रिजिस्ट जोड़े हैं और यह रिजिस्टर है वो 2.0 का रिजिस्टर है और यह वैटरी मैंना लिए कम ने इसे होड़ connect-connect हैं तो यहां पे कितना है आगया आपके पास 12 वॉल्ट के विरा पर आगया यहां पर जीरो तो बोलो यहां पर कितना इगा माइनस टू वॉल्ट माइनस टू बोल्ट अब देखो भी कि इस रेजिस्ट के अक्रोस पोर्टेंस ड्रोब बताओ इसके एक्रूस बोलो 12 माइनस 2 इज इकुल टू कितना आगया आपके पास 14 वोल्ट तो यहां से मैंने कह दिया किरंट निकाल लिया और करंट की वहलू बता दी मैंने आई 1 करंट है वह हमारे पास फ्लो करेगा तो आई 1 इज इकुल टू वी अपोन आर इज इकुल टू कितना आपके पास है 7 अमपियर की बराबर आगया अब देखो यह 12 वोल्ट और यह कितना है 6 वोल्ट तो बोलो यहां पे कितना आएगा आपके पास जब यह positive connect है तो इसका मतलब negative कर देंगे और negative कर देंगे तो यह potential कितना है आपके पास 6 वोल्ट के बराबर आगे है यह है इस resist के एक रोश देखो आपके तना potential है यह 6 वोल्ट है यह 0 वोल्ट है current इधर ही flow करेगा I2 और यहां से मैंने कहा दिया कि I2 is equal to 6 minus 0 6 upon 2 is equal to किसके बराबर आपके पास है थ्री एंपियर के बराबर आ गया है उसके बाद आ गया हो यह कितना है 12 वोल्ट यह बैटरी हमने माननी है consider करी है कि यह हमारे पास होगी 4 वोल्ट की देखो यह 12 नेगटिव के साथ connect है तो यहा आपके पास 16 वोल्ट 16-0 इस रेजिस्ट के एक्रोस पोटेंचल है वो हमारे पास होगा 16-0 is equal to 16 वोल्ट upon 2 is equal to कितना आ गया आपके पास 8 एंपियर 8 एंपियर यहां से आया है देखो एक बार 8 एंपियर इदर से 3 एंपियर इदर से वो लोनेट करेंट इदर जाए गया नह आठ और 3 11 एंपियर यहां से हमारे पास कितना रहा था 7 एंपियर तो 7 एंपियर इदर से आया और 11 एंपियर इदर से आया बोलो इदर कितना करेंट चला गया आपके पास 18 एंपियर के बराबर होगा this will be the value of current flowing through each arm हर एक arm से हमारे पास जो current flowing है उसकी value हमारे पास इसके पराबर होगी this is the value of the current एक ये बैटरी छोड़ गए हम इसको हमने आटाई दिया कि ये हमारे पास क्या आया कि this is the value of current flowing कोई doubt इसमें किसी कोई doubt वो तो पूछ सकता है दोबरा देख लोई इसको इस टाईब पर सर्किट दे रखा था direct battery connect है सबस्पेले हमें देखना है कि direct connect है या नहीं direct connect है तो उसको soul कर देंगे आगे एक किसनो और देख़ख़गे ऐसा एक किसनो ये कहता है एक ये रिजिस्टर मनना हमने ये रेजिस्टर है वो हमारे पास दो ओम का है ये मैंने कहा दिया कि ये बैटरी है वो 6 वोल्ट की है उसके बाद जहाँ से हमने मनना है कि एक ये रेजिस्टर है और एक रेजिस्टर मैं मान लेता हूँ इस केस में बे कि दो ओम के बराबर है एक ये बैटरी लगा दी ये रेजिस्टर लगाया है और एक बैटरी ये लगाई हमने दो वोल्ट की बैटरी लगाई है इस ताइब का सरकेट डाइगराम है यहाँ एक बैटरी और चोड़ दी ये बैटरी है वो भी हमारे पास कितने वोल्ट के मानने हमने दस वोल्ट की बै यह रिजिस्टर दो ओम का यह रिजिस्टर भी दो ओम का यह रिजिस्टर भी दो ओम का यह बैटरी छे वोल्ट की यह मैंने मान लिया की चार वोल्ट की है यह बैटरी माननी है वो कितने वोल्ट की माननी मैंने दो वोल्ट की माननी है तब यह कहता है कि हमें फाइंड आउट करना है current in each arm यह पॉइंट 0 potential ले लिया यह तो 0 potential पॉइंट आ गए अब देखो यह बैटरी डारेक्ट कनेक्ट हैं तो यहां पर कितना potential हो गया प्लस 10 बोल्ट यह प्लस 10 है तो बोलो यहां पर कितना होगा आपके पास बैटरी का कौन सा terminal connector positive के साथ है negative नेगटिव है तो यह कितना होगा आपके पास 16 बोल्ट यह प्लस यह प्लस चैनल को पोजिट दस वोल्ट के साथ तो सब्ट्रेक्ट होजएगा और सब्ट्रेक्ट हो जाएगा तो यहां भी जीरो यहां पर कितना हो गया दो वोल्ट यह जीरू यह अब कितना है जीरू तो यह कितना आगए आपके पास दो वोल्ट अब आओ करण्ट के वेल्व निकारते हैं यहां से देखो यह आमने कहते हैं इधर करण्ट जाएगा और कितना करण्ट जाएगा आई वन इस रजिस्टर के अगरोस पोटेंशल देखो 16 माइन इस केस में आओ यह कितना पोटेंशल 0 और यह कितना पोटेंशल 10 इस रजिस्ट के अगरोस तो यहां से मैंने माल लिया करण्ट आई यर से लोगर की साइड में I2 I2 is equal to 10 बटे 2 is equal to कितना है 5 एंपिर के वराबरा है इस रजिस्ट के अगरोस आओ मैंने माल लिया इधर पोटेंशल है 10 यह कितना है दो तो यहां से हम कहेंगे I3 is equal to 10-2 8 वोल्ट अपोन रजिस्ट्र दो एंपियर दो ओम इस इकोल तो कितना करण्ट फ्लो किया 4 एंपियर के बरापर हुआ I3 की वैल्यू आई 4 एंपियर के बरापर आई उसके बाद देखवा कि यह कितना है 6 व पोटेंशल ड्रोप कितना हो गया आपके पास 4 वोल्ट I4 is equal to 4 upon 2 is equal to 2 एंपियर यहां से करण्ट आया 2 एंपियर यहां से करण्ट I3 आया 4 एंपियर और यहां से इस साइड में जो जाएगा बोलो 6 एंपियर जाएगा या नहीं 4 एंपियर 2 एंपियर 6 और 5 11 एंपियर यहा 8 और 11 19 एंपियर के बराबर आएगा this will be the value of current flowing in each arm यहां पर बैटरी है in cases के अंदर हमारे पास डारेक्ट बैटरी है वो connect कर रखे है और डारेक्ट बैटरी कनेक्ट कर रखे है तो उसके बाद हमने इसको calculate कर दिया गभी हमारे पास इसके बराबर आएगा